तो आज हम देखेंगे FATF के बारे में किसी कre बारे में FATF के बारे में इसका मतलब ह molar financial action tax force फाइनेंसियाल एक्सण टाग्स फोर्स पुरी दुनिया के झाता है इसके पुरे जो दुलिए पीघ्स से बहार आजयों अब क्या है कि विरोथ कौन कर रहा है इसका अफगानिस्तान कह रहा है कि इसे लिए इसको फेटीस की जो ग्रेल से बाहर मत निकालो जो एक्रेटीस है वह दो प्रकार का लिस्ट कालता है जो तो इसमें वर्निंग दी जाती है जो जो अधानमाद को funding कर रहे हैं उसकर काम करते हैं अगर आप अशकर दुनिया करने नहीं दिया जाएगा अगर ब्लेक लिस्ट में डाल देता है तो बिल्कुल ही पूरी तरीके से संसंड हो जाता है अगर ब्लेक लिस्ट में आ जाते हैं तो कोई भी देश नहीं करेगा आपसे बैपार तो जानते हैं एक अंतर सरकारी संस्ता है क्या है अंतर सरकारी संस्त तो 1989 कंदर 89 कंदर इसका निर्माण हुआ कब वह निर्माण 89 कंदर जी सेबन के संवेलान जब हो रहा ता उसके दोरान इसके अस्थापना की गई थी इस प्रकार के देश आते हैं चिन नहीं आता उसमें इसमें वर्तमान में कितने देश हैं तो 37 देश हैं और उसके अंदर दो आपका छेत्रिय समू है उसमें यह कहीं यू मतलब दूसरा है गंचे कंसिल होता है जो फेट है परिस उच्वाटर के अंदर वहां है वहीं इसके क्या है इसका मुख्याले है कि इसका इसका क्या बुलते हैं मनी लॉंडरिंग आपके फिलम देखी होगी किक फिलम उसमें एक हिरो इने जेकलीन फंडनीस करके पता निकाना में उसका ओभी मनी लॉंडरिंग के केस में फसी हुई है ठीक है तो मनी लॉंडरिंग क्या होता है अवे तरीके से एक देश से दूसरे देश को पैसा भेजना या मगाना क्या कहता है यह मनी लॉंडरिंग कहलाता है तो इसका एम पहले यह था लेकिन क्या हुआ तो 2001 के अंदर 2001 के अंदर एक आतंगबादी घटना हुई और पुरया मतलब अमेरिका को बरबाद कर दिया तालीबानियों ने तो उसमें अमेरिका को समझ में आया कहां आतंगबाद नाम की कोई करки क्या होगा जाता है थी यह सबकाम मत करो इस वाला का मत करो ब्लेक लिस्ट में आगा तो क्या में आप ब्लेक लिश्ट में गलती से आ गए तो क्या होगा ब्लेक लिश्ट में आ जाते हो तो आपको आर्थिक पाबंदी लगा जी जाएगी पैसा नहीं मिलेगा आपको जो आई होता है आप सुनें आई एम एस है नवर्ल बैंक कि लेना पड़ता है तो जाओका पैसा म मनूह एक देस है और फकिस्ताने पैसे मादे थे पैसा चाहिए जाओ कि आपको देदूंगा 100 रुपे कितने दूंगा 100 रुपे कि जाओ एफ एफ का मुझे लिष्ट दिखाओ उसमें प्रविश्ट लेकर आपको पैसा मिलेगा तो आर्थिक पबंदी लगा जाएगी वैपार नहीं करेगा कोई विदेश आपसे कोई वि है लोगs के मरेंगे जैसे कि आज तर्की में हुआ है अंहीत ट्रकी तर्की है खेंा हिए उस्काओ लगर्यारे अपारिस नहीं करेगा कोई बी देश बीडस fix NYC टुरकिये हो गया ठीक है वह वैपार लिश्ट में ढल लिए क्वबिदेस आपको हेलप नहीं करेगा को इसका मुद्ध समझ में आया तो किसी ने बिरूष किया इसका अफगानिस्थान का कि इसको लिस्ट में मत लिका लोगा एक बार निकल गया तो फिर अपना पुराना वाला ही काम करेगा इसी लिए कहते हैं पोडोसी को बचागे रखो पोडोसी को मतलब बचागे मतलब कि समाल के रखोंसे ज्यादा इदर उदर मत करो तो पाकिस्तानी इनको मुर्ख समझते हैं अब उमिद करता हूं के चीजे समझ में आ गई होगी ठीक है अब कर दो है अलोगा है अब कर दो है अब दो है कि अब दो है कि अब दो है यह नियुत है आधि इस नहीं है